नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि मैं पिछले कुछ समय से, लास्ट कुछ वीडियो से ज्योतिष की, मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें स्टार्टिंग से लेकर एडवांस astrology तक मैं आपको बता रहा हूँ। और उसका बताने का रीजन है कि अगर आप उन क्लासेस को अटेंड कर लेते हैं तो शायद आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकते हैं, अगर आपको इंटरेस्ट है तो। मैं ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए आपको बताता हूँ। पीछे तक मैंने मिथुन लगन तक मैंने सब पढ़ा दिया है। आज मैं कर्क लगन वालों का जातक का कैसा स्वभाव होता है या कर्क राशि वालों का कैसा स्वभाव होता है, उस स्वभाव के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूँ ताकि आपको आइडिया रहे। कर्क राशि वाले, कर्क राशि वाले, अब हम जानते हैं कि हमारी बारह राशियां हैं। बारह राशियों में से चौथे नंबर की राशि कर्क राशि होती है। और कर्क राशि का जो स्वामी है वो चंद्रमा होता है। सिंबल इसका केकड़े की तरह होता है। केकड़ा जैसे हम लोगों ने कहीं देखा होगा, बहुत बार देखा है, केकड़े की तरह सिंगल बहुत सिंबल इसका होता है। ये राशियों का समूह जो है, तारों का समूह ऐसा है कि ये केकड़ों की तरह लगता है, इसलिए इसका नाम कर्क राशि रखा गया है। इसके जो आइडियल मैच साइन है वो कर्क, वृश्चिक और मीन, यानी कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वाले लोग इनको काफी पसंद आते हैं। इनके साथ अच्छी उनकी दोस्ती रहती है, अच्छी वेवलेंथ उनके साथ मैच करती है। ओइंचा नाम से एक परफ्यूम आता है, वो लकी परफ्यूम होता है इनके लिए बहुत अच्छा। गूगल पे ट्राई कर सकते हैं, गूगल पे ढूंढ सकते हैं, अमेजन वगैरह पे ये परफ्यूम मिल जाएगा। O N Y C H A के नाम से है, तो इसको एक बार देखेंगे तो ये परफ्यूम मिल जाएगा। इस परफ्यूम को लगाएं तो बहुत अच्छा फील होगा इन लोगों को, एनर्जेटिक फील होंगे। लकी नंबर इनके लिए फोर सिक्स एट वन होते हैं। लकी डेज इनके लिए संडे फ्राइडे जो होता है वो एंजॉयमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है। मंडे ट्यूसडे थर्सडे सक्सेस के लिए बहुत अच्छा होता है। वेडनेसडे जर्नी के लिए बहुत अच्छा होता है और वेडनेसडे ही इन्वेस्टमेंट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो इन्हें देख लेना चाहिए कि कब इनको जर्नी करनी है या कब इन्हें इन्वेस्टमेंट करना है, कब इनको सक्सेस चाहिए अपनी एक्टिविटी के अंदर, कब इनको एंजॉयमेंट करना है, तो उसके हिसाब से ये दिन को चूज कर सकते हैं। लकी जेम इनके लिए मोती होता है, जो कि चांदी की अंगूठी में पहना जाता है और चौथी उंगली में पहना जाता है। लकी कलर इनके लिए व्हाइट है, क्रीम है, रेड है, येलो है। ब्लू इनको अवॉइड करना चाहिए, बाकी कलर इनके लिए ठीक है। डे ऑफ फास्ट मंडे, यानी अगर आप व्रत रखना चाहते हैं तो इस केस में सोमवार का दिन आपके लिए बहुत सुटेबल है, व्रत रख सकते हैं।
अच्छा, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि ये चर राशि होती है। जैसे राशियों के तीन तरह की राशि होती है, चर, स्थिर और द्विस्वभाव। ये चर राशि है। चर राशि होने से मूवेबल राशि बोलते हैं इसको। तो ऐसे लोग बहुत चलायमान होते हैं, स्थिर रहे काम करना कम पसंद करते हैं, घूमते फिरते काम करना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं, डायनेमिक रहे काम करना बहुत पसंद करते हैं। वाटरी राशि है। वाटरी राशि का मतलब ये हुआ कि जल राशि है। उसमें भी राशियों के प्रकार मैंने आपको पीछे पढ़ाए हैं, अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल, ये सब राशियां मैंने आपको पढ़ाई हैं पीछे। तो आपको पुरानी वीडियो देखे होना बहुत जरूरी है, तभी आप इस चीज को समझ पाएंगे। तो ये जल राशि है, चर राशि है। तो जल राशि वाले लोग थोड़ा सेंटिमेंटल होते हैं, बहुत जल्दी उनका इमोशनल क्वोशेंट बहुत हाई होता है, बहुत जल्दी इमोशनल हो जाते हैं, उन्हें कोई कुछ बात कह दे तो उन्हें जल्दी हर्ट भी हो जाती है। तो लेकिन कहते हैं कि बहता हुआ जल होता है, शुद्ध होता है, बिल्कुल निर्मल होते हैं ये लोग, साफ और सीधे मन के होते हैं। जो राशि का चिन्ह है वो केकड़े की तरह है। केकड़ा क्या होता है, उसकी जो शेल है, आउटर शेल होती है, वो बहुत हार्ड होती है और इनर शेल बहुत उसकी कोकोनट की तरह बहुत ही जिसे कहना चाहिए सॉफ्ट होती है। तो ऐसे लोग जो होते हैं अपने ऊपर एक बाउंड्री बना लेते हैं, ऐसा लगता है उनको देख के कि जैसे ये बहुत हार्ड हैं, लेकिन अंदर से ये बहुत सॉफ्ट होते हैं। बहुपद राशि है क्योंकि बहुत सारे पैर हैं इनके, कभी एक जगह पे ये स्टिक नहीं कर पाते, घूमते रहते हैं। पृष्ठोदय राशि है। पृष्ठोदय राशि मीन्स कि ये वो राशि है जिसकी शाइनिंग स्टार्ट होती है पीछे से। तीन तरह की राशियां होती हैं, शीर्षोदय, पृष्ठोदय, उभयोदय। शीर्षोदय राशि की जो शाइनिंग स्टार्ट होती है वो आगे से होती है, उभयोदय राशि की शाइनिंग जो स्टार्ट होती है वो बीच के ग्रुप से होती है, और पृष्ठोदय राशि की जो शाइनिंग स्टार्ट होती है वो लास्ट के ग्रुप से स्टार्ट होती है। उत्तर दिशा है, यानी उत्तर दिशा में अगर ये कुछ कार्य करें, कुछ काम करते हैं तो इन्हें सक्सेस मिलेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। स्थिर राशि है। स्थिर राशि है मीन्स के ऐसे जातकों में स्थिरोचित गुण होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, अच्छे काफी अच्छे लोग होते हैं। और कफ राशि है, वात पित्त कफ दोष, जो तीन तरह की राशियां मैंने आपको चार तरह की बताई थी, कफ वात पित्त और त्रिदोष राशि, उसमें से कफ राशि है। ज्यादा ये राशि कमजोर हो, ये राशि कुंडली के अंदर पीड़ित हो, तो ऐसे इंसान को कफ की बीमारी काफी हो सकती है। पंद्रह जुलाई से लेकर पंद्रह अगस्त के बीच में सूर्य इस राशि में रहता है, पंद्रह जुलाई से पंद्रह अगस्त के बीच में, और इस महीने को श्रावण का महीना बोलते हैं। ब्राह्मण वर्ण की राशि है, सात्विक राशि है, बहुत नेचुरल आदमी होते हैं, बहुत सिंपल और प्रैक्टिकल होते हैं, ज्यादा हाई फाई और ज्यादा शोबाजी इनके अंदर इन्हें पसंद नहीं होती। इसी प्रकार से इनकी कुछ हायर स्ट्रेंथ है, कुछ इनकी लोअर स्ट्रेंथ है। इनकी जो हायर स्ट्रेंथ है बड़े भावनात्मक होते हैं, संवेदनशील होते हैं, ये मैंने आपको बताया पीछे, इमोशनल क्वोशेंट इनका हाई होता है। आत्मनिर्भर होते हैं, थोड़े बुद्धिमान तो बहुत होते हैं ये लोग, बहुत बुद्धिमान होते हैं, बातों को बहुत जल्दी अंडरस्टैंड करते हैं, बहुत मितव्ययी होते हैं, यानी अननेसेसरी एक्सपेंडिचर्स बिल्कुल नहीं करते ये, खर्चा बहुत सोच समझ से करते हैं, मेहनती होते हैं, अंतर्मुखी होते हैं, थोड़ा इंट्रोवर्ट होते हैं, क्योंकि इमोशनल क्वोशेंट ज्यादा होता है तो थोड़ा इंट्रोवर्ट भी हो जाते हैं। इमेजिनेटिव बहुत होते हैं, कल्पनाशील बहुत होते हैं, मेहमान नवाज बहुत अच्छे होते हैं। कोई इनके घर पे आए या कोई इनसे मिलने आए तो बहुत अच्छी तरह से खातिरदारी करते हैं उनकी, ईमानदार होते हैं, न्याय से प्यार करने वाले होते हैं, अच्छी याददाश्त होती है इन लोगों की, गुड मेमोरी होती है और बहुत ही केयरिंग टाइप के होते हैं बंदे, प्रोटेक्टिव टाइप के होते हैं, लोगों से प्रेम करने वाले होते हैं। ये इनकी अच्छी स्ट्रेंथ, हायर स्ट्रेंथ कहलाती है। इसके विपरीत इनकी थोड़ी लोअर स्ट्रेंथ है, क्योंकि इमोशनल क्वोशेंट थोड़ा ज्यादा होता है तो थोड़ा नर्वस हो जाते हैं जल्दी, शर्मीले होते हैं, थोड़े सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी आ जाती है, ये संवेदनशील हो जाते हैं, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम इनके साथ रहती है। तो थोड़ा अगर इस पॉइंट पे अगर अपने आप को इम्प्रूव करें तो बहुत जल्दी कंट्रोल कर सकते हैं और आसानी से अपनी इस कमजोरी के ऊपर, कमजोरी को ढक सकते हैं और अपनी हायर स्ट्रेंथ को बना सकते हैं। बहुत भोले होते हैं, वैवाहिक जीवन बहुत ज्यादा सुखी इनका नहीं होता, थोड़ा बहुत चलता रहता है इनके जीवन में, क्योंकि इमोशनल क्वोशेंट ज्यादा है तो बहुत जल्दी बातों का बुरा मान जाते हैं, बहुत आसानी से आहत हो जाते हैं, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो ऐसे लोगों को जिन बहुत आसानी से आहत नहीं होना चाहिए, ये समझना चाहिए कि उनका कर्क लगन है, कर्क राशि है, तो उनको कोशिश करनी चाहिए कि वो बहुत जल्दी से आहत ना हो। शास्त्रों में इसके बारे में एक बहुत अच्छा श्लोक लिखा है, वो कहते हैं श्रुत कलामल, श्रुत कलाम निर्मल प्रत्यय, श्रुत कलाम निर्मल प्रत्यय सुक्रश गंध जलाशय के लिए किल नरास्तु कुलीर गते विधाव सुमते सुमतो अर्थी लब्धय। अर्थात क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि यदि कोई व्यक्ति कर्क लगन में जन्म लेता है तो वह बहुत ही स्वच्छ आचरण वाला और निर्मल होता है। शुद्ध कलाम निर्मल व्रत, स्वच्छ आचरण वाला और निर्मल होता है, लीक से हटकर होता है, इत्र का बहुत शौकीन होता है, ऐसे लोगों को इत्र बड़ा पसंद होता है, कामुक होता है, सुखों के पीछे थोड़ा होगा और धन या दौलत की तलाश करेगा। अच्छे गानों के बहुत शौकीन होते हैं, कितने ही बड़े परिवार में पैदा हों, जब भी जीवन में थोड़ा बहुत संघर्ष इनके रहता है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए इनको। संघर्ष रहने का रीजन सिर्फ इमोशनल क्वोशेंट का ही है। अगर इमोशनल क्वोशेंट कंट्रोल कर लिया इन्होंने, ये एक सही लेवल पर ये ले आए, तो उस वाले में संघर्ष करना भी इनको नहीं पड़ेगा। बहुत अच्छी राशि है ये कर्क राशि। इनको बच्चों से अपने बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। बच्चों से क्या, अपने किसी से भी, अपने सिबलिंग से, अपने खुद चिल्ड्रन से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस ना रखें तो खुशी रहेंगे। ज्यादा एक्सपेक्टेशंस रखेंगे तो हो सकता है, क्योंकि ये लोग अपने पास के लोगों से या अपने चाहने वालों से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, तो वो ना रखें इतना, क्योंकि नॉर्मली आदमी को उतना नहीं रखना चाहिए। कुछ अगर पूरी ना हो तो परेशानी होती है, दुख होता है, क्योंकि जल्दी आहत होते हैं तो थोड़ा जल्दी स्ट्रेस में आ जाते हैं।
वैवाहिक जीवन इनका बहुत सुखी नहीं होता, जैसे पहले बताया वही चीज इनके अंदर इसमें ऊपर बोली गई है, विधवा सुमत है, क्योंकि इमोशनल होते हैं और पार्टनर से इनकी कामनाएं बहुत होती हैं। ये बहुत चाहते हैं कि पार्टनर उनका ऐसे करे या वैसे करे, इस तरह की चीजें करे, तो ये चीज होती है। तो हमने कर्क लगन में देखा कि एक ही चीज ऐसी है जिसको ये कंट्रोल करें तो बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से, यानी इमोशनल क्वेश्चन को कंट्रोल करें तो बहुत अच्छी राशि ये बन सकती है। और इसके साथ मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि हम लोगों ने एडवांस astrology का कोर्स स्टार्ट किया है। जो लोग भी ज्वाइन करने में इच्छुक हैं वो उसको ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। इसके अलावा हमारी कुंडली प्रैक्टिस की क्लास चलती है, जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं उसको भी दिए गए नंबर पर संपर्क करके ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।